आज का ये वीडियो उन सभी फार्मेसी स्टूडेंट के लिए हेल्पफुल होने वाला है जो हाल ही में pharmacist exam की प्रिपरेशन कर रहे हैं, स्पेशली नेशनल हेल्थ मिशन के थ्रू। यूपी में जो 445 फार्मासिस्ट की पोस्ट आई है, इसके सिलेबस को पॉइंट ऑफ व्यू रखते हुए कहाँ पढ़ना है, कैसे पढ़ना है, किस बुक से पढ़ना है और किस हिसाब से पढ़ना है, पूरी कंप्लीट डिटेल में डिस्कस करेंगे। और साथ ही एक और क्वेश्चन कि सर इसमें नेगेटिव मार्किंग है या नहीं है, इसके बारे में डिटेल में डिस्कस करेंगे इस वीडियो में। Hello everyone, welcome to my channel Amar Sayar Academy, this is Himanshu. जैसा कि आप स्क्रीन पे देख पा रहे हैं, हम बात कर चुके हैं कि सर यूपी में नेशनल हेल्थ मिशन के थ्रू लगभग लगभग आपकी 445 फार्मासिस्ट की जो पोस्ट आई थी, इसका notification online application form start हो चुका है। ये post sir national health mission के थ्रू जो आ रखी है और डिफरेंट डिफरेंट प्रोग्राम कैटेगरीज में ये वैकेंसी आ रखी है, इसके बारे में कंप्लीटली हम बात कर चुके हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे, देखिए पेज नंबर 4 पे हम समझेंगे इसके एग्जामिनेशन पैटर्न को, और उसके बाद में इस वीडियो लेक्चर में हम इसके सिलेबस के बारे में बात करेंगे और कहां और कैसे किस हिसाब से आपको पढ़ना पड़ेगा। तो चलिए पेज नंबर 4 पे आप यहां पे देख पा रहे हैं इसके एग्जामिनेशन के रिगार्डिंग कुछ इंपॉर्टेंट बात जो है वो रखी गई है। तो जैसे ही आप इस ऑफिशियल वेबसाइट के ऑफिशियल नोटिफिकेशन में पेज नंबर 4 पे 3.2 पॉइंट देखेंगे तो देखिए कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट जो है वो आपका होने वाला है, लगभग सभी स्टूडेंट को पता है। Test will be held duration of 2 घंटे का ये आपका एग्जामिनेशन होने वाला है। कितने घंटे का? 2 घंटे का आपका ये एग्जामिनेशन होने वाला है। और इसी के साथ क्या लिखा हुआ है देखिए, 100 मार्क्स का आपका जो है ये क्वेश्चन जो है वो पेपर रहने वाला है, जिसमें कि दो भाग में ये डिवाइड हो जाएगा। वो कैसे सर कि भैया 80 मार्क्स जो है वो आपके फार्मेसी से आएगा। किसमें से आएगा? फार्मेसी से आएगा। और रिमेनिंग जो आपका 20 मार्क्स है, 20 मार्क्स है आपका वो जीके और आपकी रीजनिंग वगैरह जो रहता है उसके बेसिस पे आएगा। जैसे कि यहाँ पे मेंशन है, मैं पढ़ के आपको सुना रहा हूँ। 80 marks will be consist professional knowledge, मतलब आपका फार्मेसी डोमेन सब्जेक्ट जो आपका है। तो मैं देखिए आपका 20 मार्क्स का will consist general aptitude, reasoning, general awareness and basic computer knowledge जो है वो आपको पूछने वाले हैं। तो मतलब 100 आपके मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन यहाँ पे आने वाले हैं। नेक्स्ट यहाँ पे क्या लिखा हुआ है देखिए, यहाँ पे जी हाँ, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन आएंगे ना, ईच एंड एवरी क्वेश्चन जो है आपका एक नंबर का रहने वाला है, मतलब 100 मार्क्स का आपका पेपर रहेगा। And there is a no negative marking. क्या है? नो नेगेटिव मार्किंग। मतलब कि सिंपल सी बात है भैया कि ये जो वैकेंसी है वैसे ही ये कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पे है, नेशनल हेल्थ मिशन के थ्रू है। हालांकि एप्लीकेंट्स ज़्यादा होंगे, कैंडिडेट ज़्यादा होंगे तो पेपर का लेवल भी अच्छा खासा आ जाएगा। बट यहाँ पे आप एज सच समझ लीजिए कि नो नेगेटिव मार्किंग है तो इतना कुछ कॉम्प्लिकेटेड रहने वाला है नहीं, कंपेयर टू अदर एग्जामिनेशन जो है आपका ईजी ही रहने वाला है। ठीक है जी, यहाँ तक हमने समझ लिया। अब यहाँ पे क्या लिखा हुआ देखिए, no marks will be awarded unattempt question, मतलब अगर आपने छोड़ दिया है तो उसका कोई क्वेश्चन आपने छोड़ दिया उसका भी नंबर आपको जो है नहीं मिलने वाला है।
फिर क्या लिखा हुआ है देखिए, the question paper shall be set in bilingual. और यहाँ पे ये भी काफ़ी सारे स्टूडेंट का मैसेज था कि सर पेपर जो है कौन सी लैंग्वेज में आएगा, तो बाइलिंगुअल का मतलब क्या है, इंग्लिश में आएगा एंड हिंदी, है ना, इंग्लिश में आएगा और हिंदी में भी इसका पेपर जो है आपका आने वाला है। तो जो भी स्टूडेंट कंफ्यूज थे कि सर पेपर जो है किस लैंग्वेज में आएगा, वो भी यहाँ पे मेंशन है, सिंपली हमने डिस्कस कर लिया, तक हमने समझ लिया। और ये भी लिखा हुआ है कि English version of the question will shall be valid, है ना, अगर कोई कंफ्यूजन हो जाती है तो इंग्लिश में लिखा हुआ क्वेश्चन जो है उसी को वैलिड माना जाएगा, हिंदी वाला नहीं, जस्ट बट आएगा दोनों लैंग्वेज में, कोई दिक्कत वाली बात आपकी है नहीं। चलिए, तो यहाँ पे हमने समझा सर इसका एग्जामिनेशन पैटर्न कैसे रहने वाला है, मीन वाइल जो है एग्जाम होगा कैसे। तो यहाँ पे आप स्क्रीन पे देख पा रहे हैं, जब इस ऑफिशियल नोटिफिकेशन में आप स्क्रॉल डाउन करेंगे सबसे नीचे की तरफ आप देख पा रहे हैं फार्मासिस्ट एलोपैथिक का आपको सिलेबस जो है वो नजर आ जाएगा। अब यहाँ पे स्टार्टिंग से मैं आपको बताऊंगा कहाँ कैसे और किस हिसाब से पढ़ना है। सपोज कीजिए पहले ही मैं बात करूं सेक्शन ए की मैं बात करूं जिसमें कि आपका फार्मा रिगार्डिंग जो है वो रहने वाला है। पहला ही पहला सब्जेक्ट आपका कौन सा है सर, Pharmaceutics. कौन सा सब्जेक्ट है, Pharmaceutics है, जिसमें कि क्या देखिए मेट्रोलॉजी में आपका प्रिस्क्रिप्शन हो गया, स्टेरिलाइजेशन हो गया, प्रोसेस ऑफ टैबलेट और प्रोसेसिंग ऑफ कैप्सूल जो है वो आपका रहने वाला है। तो आप यहाँ पे इस बात को समझ सकते हैं कि सिंपल सी बात है सर, सूटिक्स जो है हमें सब्जेक्ट पढ़ना है जिसमें कि स्पेसिफिक टॉपिक कौन कौन से पढ़ने हैं। आपको प्रिस्क्रिप्शन वाला टॉपिक पढ़ना ही पढ़ना है, स्टेरिलाइजेशन वाला पढ़ना ही पढ़ना है, टैबलेट को पढ़ना ही पढ़ना है और कैप्सूल को पढ़ना ही पढ़ना है। अब इसमें देखिए क्वेश्चन किस हिसाब से बन सकते हैं, तो सिंपल सी बात है कि यहाँ पे जो भी डिफेक्ट प्रोसेस, जैसे पिकिंग क्या है, कैपिंग क्या है, ऑरेंज पील इफेक्ट क्या है, है ना, ये सारे क्वेश्चन आपको आने चाहिए यूजुअली जो एग्जामिनेशन में आते हैं। कैप्सूल की मैं बात करूं तो कैप्सूल के साइज कौन कौन से होते हैं, है ना, ये क्वेश्चन जो आपके होने चाहिए कि भाई सबसे बड़ा साइज का कैप्सूल कितने नंबर का होता है, सबसे छोटा साइज का कैप्सूल कितने नंबर का होता है, आप सभी जानते हैं। ये आपको क्वेश्चन इस टाइप के आपको याद रखने पड़ेंगे। अब बात आती है सर ये प्रिस्क्रिप्शन वाला पोर्शन जो है वो किस हिसाब से रहेगा, तो यहाँ पे देखिए सिंपल सी बात है, मैं पहले भी आपको बता चुका हूं कि आपको क्या करना है, एक अच्छी सी बुक को रेफर करना है, आपका सारे कंसेप्ट वहीं से क्लियर हो जाएंगे। कौन सी बुक को रेफर करना है, तो जैसे कि आप स्क्रीन पे देख पा रहे हैं, देखिए ये आर एम मेहता मेरे पास बुक है, फार्मास्यूटिक्स सेकंड की बुक है, जिसमें कि आपके लगभग लगभग सारे टॉपिक वो मिल जाएंगे। कंटेंट में आप देख पा रहे हैं, स्क्रीन पे मैं आपको स्क्रीन साइड भी लगा दूंगा। यहाँ पे देखिए कंटेंट में सिलेबस में प्रिस्क्रिप्शन वाला पोर्शन आ गया आपका, पोसोलॉजी, सॉलिड डोजेस फॉर्म, ये सारा सब कुछ है। तो प्रिस्क्रिप्शन वाला पार्ट जो है आप यहाँ से पढ़ सकते हैं। मतलब मैं एक एग्जांपल देके आपको बता रहा हूँ कि सर कहाँ किस हिसाब से पढ़ना है। तो ये वाला जो प्रिस्क्रिप्शन पोर्शन आपने ले लिया, यहाँ पे देखिए कंप्लीटली सिंपल लैंग्वेज में लिखा हुआ है। टाइम ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन कैसे होगा, मतलब बिस इन डाई का मतलब क्या होता है कि दिन में ट्वाइस इन डे, दो बार लेना है, तीन बार लेना है। ये जो शॉर्ट शॉर्ट आपकी जो है टर्म होती है ये जो प्रिस्क्रिप्शन में लिखी जाती है ना, जैसे कि आप जानते हैं यहाँ पे देखिए क्या लिखा हुआ है, है ना, यहाँ पे लिखा हुआ है सेम इन डाइस, है ना, सेम इन डाई मतलब कि क्या है, वंस ए डे, दिन में एक बार आपको ये टैबलेट लेनी है। तो ये ही टर्म जो है आपको एग्जामिनेशन में आने वाला है।
मतलब आपका रोल क्या है, फार्मासिस्ट का रोल है। आपको प्रिस्क्रिप्शन को पढ़ना है तो सबसे इंपॉर्टेंट क्या चीज हो जाती है कि आपको प्रिस्क्रिप्शन को पढ़ना आना चाहिए। तो उसके रिगार्डिंग क्वेश्चन कैसे पुट होंगे कि प्रिस्क्रिप्शन के रिगार्डिंग जितने भी आपके एब्रिविएशन है वो सारे के सारे आपको याद रखने पड़ेंगे। तो जैसा कि आप यहाँ पे देख पा रहे हैं, ये पूरा कंप्लीटली आप ये देख सकते हैं। देखिए मैं जस्ट रिकमेंड कर रहा हूँ क्योंकि ये सबसे बेस्ट बुक है और आप अपनी इच्छा से कौन से भी बुक से पढ़ सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात है नहीं। ठीक है जी, यहाँ पे कोई पेड प्रमोशन नहीं चल रहा है क्योंकि ये सालों से चली आ रही है बुक और ये हमारे समय की बुक है। ठीक है जी, तो आप भी, अ, मंगा सकते हैं, इसकी भी लिंक मैं डायरेक्टली डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। आर एम मेहता की दोनों बुक आती है ना, Pharmaceutics फर्स्ट की और सेकंड, दोनों बुक आती है, दोनों बुक को आप मंगा सकते हैं आप अपनी इच्छा के अनुसार। मेरे कहने का मतलब यह है किस हिसाब से क्या कुछ पढ़ना चाहिए और उसके बाद में आपको इसके रिगार्डिंग जो मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन है वो डिस्कस करना है। सिंपल सा समझ में आ गया, प्रिस्क्रिप्शन को पकड़ो, किताब खोली, प्रिस्क्रिप्शन को कंप्लीटली पढ़ लिया। अब उसके बाद जो है हो सकता है कोशिश करिए आप ही मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन बनाइए, इंटरनेट पे अवेलेबल है उसके रिगार्डिंग प्रिस्क्रिप्शन एमसीक्यू क्वेश्चन जो है उसको सर्च कीजिए और एक दो एक दो वीडियो जो है वो देख लीजिए। ठीक है जी, तो इस हिसाब से आप घर बैठे तो अच्छे से तैयारी कर सकते हैं क्योंकि यहाँ पे आप देख पा रहे हैं सिंपल, कोई इतना बड़ा टास्क नहीं है, इजीली आप अच्छे से पढ़ेंगे इस हिसाब से तो आप एग्जामिनेशन क्रैक कर सकते हैं। समझ में आ गया? तो ऐसे ही आपको रिमेनिंग जितने भी आपके टॉपिक है वो भी कंप्लीट कर लेने हैं। अब यहाँ पे देखिए फार्मास्यूटिकल केमिस्ट्री की मैं बात करूं तो देखिए आपने मैंने आपको बताया हुआ है आपकी एन के गुरवानी जो बुक आती है इसकी भी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी है। सिंपली जो Pharmaceutics की रहती है उसमें से आप एसिड बेस बफर पढ़ सकते हैं, क्या होते हैं एसिड बेस वो आप पढ़ सकते हैं, है ना, Pharmaceutics, organic compound, anaesthetic and drugs के बारे में आप पढ़ते हैं। तो एक एक टॉपिक को लीजिए, पढ़िए अच्छे से, कोई दिक्कत नहीं है। देखिए जैसे कि यहाँ पे एक और सब्जेक्ट आ रहा है आपका फार्मास्यूटिकल जूरिस्प्रूडेंस, स्क्रीन पे आपको वीडियो दिख रहा है, हमने बात की थी शेड्यूल कैसे याद करने हैं, ट्रिकी कैसे आप शेड्यूल को याद कर सकते हैं, वो सारा सब कुछ हम पढ़ चुके हैं। तो इस हिसाब से आप प्रिपरेशन करेंगे तो मेरे हिसाब से बेस्ट रहेगा। अब यहाँ पे बात आती है सर आने वाले वीडियोस में ये जो शॉर्ट टर्म आपकी आती है प्रिस्क्रिप्शन कौन-कौन से कैसे याद करने हैं उसके बारे में मैं एक वीडियो बना दूंगा, और साथ ही और भी किसी सब्जेक्ट रिगार्डिंग भी आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो मैं बता रहा हूँ, बताता रहूँगा। तो इसके लिए आपको चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। कैसा लगा इन्फॉर्मेशन जरूर बताएं कमेंट सेक्शन में, लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को ऐसे informative pharmaceutical news update, vacancy update, video lectures के लिए। Keep watching, stay tuned.